अज गल कर दियां पांज ऐसे टेप्स तु फॉर्गेटिंग यॉर ट्रैवल विजा अप्रूवड की तुसी अमेरिका दी कोई प्लानिंग कर रहे हो टूरिस्ट विजा वास्ते एस तो पहला के तुसी अपने सफर दे जड़े ड्रीम्स ने उसनू सकार कर सको थानू बीवन बीटू टूरिस्ट विजा अप्लिकेशन नू कम्प्लीट करन एंड यूए से दे विच एंटर होन वास्ते अपना वीजा प्राप्त करन दी लोड है यूनों विजिटर विजा वास्ते एप्लाइ करना थोड़ा जडिफिकल्ट लग सकता है बट ऐसा होना जिरूरी नहीं है असी एक स्ट्रॉंग अप्लिकेशन त्यार करन एंड थोड़ी ट्रस्ट नाल पूरी विजिट नू पूरी विजिटर प्रोसेस नू नेविगेट करन वेच थोड़ी पूरी हेल्प करन लई हमेशा त्यार रहने हैं और कुछ टिप्स भी दिने रहने हैं एक प्रॉपर विजिट दे तुझी प्लानिंग बनाओ सब तो पहला देखो एक स्ट्रॉंग बीवन बीटू वीजा अप्लिकेशन त्यार करन दा एक पार्ट थोड़ी यूएस दी जो यात्रा है है ना विजिट है ओधी वास्ते एक विजिट प्रोग्राम त्यार करना है यूएस गर्मेंट है ना इस बारे प्रॉपर प्रॉपर थोड़ेतों इंफर्मेशन मंग दिया है कि तुझी कदों और कितों विजिट करना चांदे हो ट्रैवल करना चांदे हो एंड किस मकसद वास्ते तुझी ट्रैवल करना चांदे हो अपड़ी ट्रैवल नू ब्रॉण वे ले एक प्रॉपर तनू प्लेस देना है एंड ट्रैवल दे इरादे नू त्यांच रखना बड़ा यकीनी तुसी बनाना है प्रॉपर डिस्क्राइब करना है और अच्छी तरह डिस्क्राइब करना है ठीक है? फॉर एक्जांपल जेकर तुसी अपने किसे दोस्त दी मैरेज लई सैन फ्रैसिको दी ट्रैवलिंग कर रहे हो ताए दस्ट दी बजाय कि तुसी किसे और निश्चित इवेंट वास्ते कैलिफॉर्निया दी यात्रा करन दी प्लानिंग कर रहे हो अपनी एप्लिकेशन विच इना डिस्क्रिप्शिंस नो शामिल करो ठीक है? अपनी एथो तक की फाइनांशिल इंफर्मेशन जिड़ी है प्रॉपर इकठे करो टूरिस्च विजा एप्लिकेशन दा एक इंपॉर्टेंट पहलू अमेरिकन गर्मेंट नो इस साबित कर रहा है कि थोड़े कोल थोड़े पूरी ट्रैवल दी इंवेस्टमेंट नो पूरा करन वास्ते रिक्वाइड फंड्स है गे हैं जिस्च एयर टिकर्ट्स है न रहेंट दा खर्चा और होर नॉर्मल मिसलेनियस खर्चे जिड़े हैं उन्देने उस सारे शामल ने एंट थोड़े यूए स्विच थोड़े समय दोरान पैदा हो सकते ने तुसी अपनी अप्लिकेशन ते अपनी फाइनांशिल चीजा नो प्रॉपर समिराइज करो प्रॉपर होना दी जानकारी जड़ी है कि यह प्रॉवाइड करो एंट ट्रेवल विजा मंजूरी दिया पॉसिबिलिटीस नो तुसी होर वदा सकते इस चीज़े बैंक स्टेटमेंट्स हाना अपनी प्रॉपर जड़ी इंकम है हाना ओ प्रॉपर तुसी दिखानी है पेसलिप्स होगी हाना और या फिर थोड़े कोई प्रॉपर्टीज दे नाल रिलेटिड जड़े भी प्रॉफ सुन्देने ओ सारे शुव करने हुंदेने तुसी साथे मंजल इंस्टिट्यूट ते आके मंजल ते आके राजपुरा दे विच अपनी ट्रेवल विजा प्रॉसेस वास्ते रिक्वाइट फाइनांशियल प्रॉफ और होड हेल्पफ पॉइंट हुंदा है कि तुसी अपने करनाल मजबूत संबंद साबित करो इन नोट करना बड़ा इंपॉर्टेंट है कि बीवन बीटू वीजा एक गैर प्रवासी वीजा है मतलब के एप्लिकेंट सिरफ एक औस थाई मियाद वास्ते अमेरिका जानदा इरादा रखदा है और उसने वीजे दी जड़ी मियाद है और खदम होंड ते अपनी कंट्री वापस जाना चौनदा है यूएस गर्मेंट थोड़ी ट्रैवल वीजे तो इनकार कर सकती है जेकर उसनों शक है कि तुसी अपने वीजे दी कोई वी दुरवर्तों करोगे मतलब थोड़ी वीजे दी मियाद खदम होंड तो पहला अमेरिका विच रहो और स्थाई तो उरते देश विच रहंड दी कोशिश करो इस करके और रिफ्यूजल भी दे सकते है इस लोड़नू नेविगेट करनदा एक बहुत वधिया तरीका एस साबित करना है कि थोड़ी और यह थोड़ी फैमली मेंबर्स हो सकते ने जिना विच मलब जिना दा तुसी कर्च समर्थन करते हो है न कोई जॉब हो सकती है जिस विच तुसी वापस और लई responsible हो या फिर कोई school program तुसी मतलब कोई admission ले गई हो है ना या thought day किसे home country नाल मजबूत संबंदा नो कीवे साबित करना है और एथे किस किसम दे सबूत provide करने ने इस बारे better description तुसी कठा करो यह दे वासते असी thought day पूरी help भी करते हैं ठीक है next next point है वीजा इंटर्व्यू वासते कोशिश देखो ट्रेवल वीजा प्रोसेस वेच last important step वीजा इंटर्व्यू इस तो पहलना कि तुसी अपना वीजा प्राप्त कर सको थनू अपने स्थानक जो American Embassy है या फिर इंटर्व्यू वीजा प्राप्रों इंटर्व्यू देड़ी पाएगी और इंटर्व्यू दे दुरान एक counselor मतलब एक officer थनू थोड़े home country विच थोड़ी इच्छित यात्रा और जिंदगी बारे कई सवाल पुछता है और इस दिन नाल ही इस दिन नाल ही थोड़े दोरा अपनी application विच जो भी तुसी शोग किता है उदी जानकारी दी प्रापर पुष्टी करें इंटर्व्यूज खास तूर थे दिमागी परिशानी में सूस करते ने इस वास्ते टाइम तो पहला त्यारी करना और अपना सब तो वदिया पैर अग्गी रखना बड़ा important है अपने application letter दे जो भी तुसी points लिखे ने उननो प्रापर चेक करो प्रापर यकीनी बनाओ और इंटर्व्यू दे दिन तो पहला थोटे case नो strong करने वाले किसे भी helpful document नो तुसी इकठा करो तुसी आम तोरते पुछे जान वाले travel visa interview questions दी सद्धे को लाके तियारी भी कर सकते हो ठीक है then तुसी अपने family और friends तक पहुचो जेकर थोटे कोई family member या कोई friends ने जिनने पहला भी US visa वास्ती application दिती है या फिर उना नो उना दे तजर्वेयां बारे पुछना बड़ा profitable हो सकता है बड़ा फायदेमंद हो सकता है हर एक application और case अलग होंदा है पर दुझेयां तो यह सुनना बड़ा helpful हो सकता है कि वीजा प्रोसेस बारे उननों की challenges दा सामना करना प्यासी जेकर थोटे दोस्त या फिर थोटे रिष्टिदार है गेने जिनननों तुसी यूएस विच जान दी प्लानिक बना रहे हो ठीक है ता ओ थोटी application विच शो करन वास्ती है ना या invitation है ना प्रॉपर इंविटेशन लेटर लिखके थोट्डिया मन जडी मन्जूरिया ने वाना थी possibilities नो हो और वी वदा दिन देने तो नो पते बीवन बीटू application दे invitation लेटर दी लोड नहीं है पर यूएस गर्मेंट नो ए शो कर सकती है कि थोट्डे कॉल यूएस स्विच थोट्डे समें दुरान रैंड लई जगा है इन्विटेशन बारे इन्विटेशन लेटर बारे है ना तुसी बहुत सारी इंफर्मेशन जे लेना चांदे हो तो सट्डे को लाके विजट भी कर सकते है ना बीवन बेटू वीजा लाई अप्लाई करना कदे भी गरंटी नहीं है पर अजी थोट्डी सब तो मजबूत सब तो स्ट्रॉंग अप्लिकेशन बना नेया जिस विस थोटी हल्प कर देया है ना अजी कई चीजानल कम कर देया बहुत एक्सपीरियंस लेके बैठेया है अजी सक्सेस रिड़ सटा हमेशा बहुत बैटर रहना है सब्सक्राइब एक्सपीरियंस चाफ है गया है ना तो तुसी अपनी प्रफाइल हुणी दिखाओ मैं पूरी कोशिश करता नाल दिनाल तनू प्रॉपर गाइड करता हूं